Hello everyone, this is Alix Smith, welcome to Knowledge and Ambition. स्वागत है आपका नॉलेज एंड एम्बिशन के इस सेशन में। तो यहाँ पर हम कर रहे हैं Himachal_pradesh constable and HRTC Conductor के रिगार्डिंग कुछ इंपॉर्टेंट जीके की सीरीज। तो इसका ये पार्ट 19 है जिसे हम आज डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले की वीडियोस अगर आपने नहीं देखी तो आप वीडियो सेक्शन एग्जाम्स आपके पोस्टपोन हो चुके हैं, पोस्टपोन हो चुके हैं, लेकिन हमें अपनी तैयारी धीरे-धीरे कंटिन्यू रखनी है। इसीलिए आप डेली बेसिस पर ज़रूर जुड़े रहिए नॉलेज द एम्बिशन के साथ, क्योंकि आने में, आने वाले समय में जब भी स्थिति आपकी नॉर्मल होगी तब आपका ये एग्ज़ाम ज़रूर कंडक्ट करवाया जाएगा, क्योंकि रिक्वायरमेंट्स आपकी निकल कर आएंगी ही। तो जैसे ही आपकी इकोनॉमी डेवलप करती है, जैसे ही सभी सिचुएशन नॉर्मल होती है, आपके एग्ज़ाम्स ज़रूर कंडक्ट होंगे। तो आपको तैयारी जो है अपनी छोड़नी नहीं है। डेली बेसिस पर थोड़ा ही पढ़िए, लेकिन डेली बेसिस पर पढ़ते रहिए, ताकि जब फिर एकदम से आपका एग्ज़ाम आ जाएगा तब आप हड़बड़ी ना करके, अगर आपने पहले से पढ़ा होगा तो आपके लिए बेटर रहेगा। तो आप डेली बेसिस पर ज़रूर पढ़ते रहिएगा। शुरू करते हैं हमारा इंपॉर्टेंट सेशन। अ, शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, वन्य जीव, सॉरी, विश्व वन्य जीव कोष का प्रतीक क्या है? तो विश्व वन्य जीव कोष का प्रतीक क्या है? पांडा, एशियाई चीता, एक सींग वाला गैंडा या जंगली हाथी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर 1, यानी पांडा। आपको याद रखना है विश्व वन्य जीव कोष, इसका प्रतीक क्या है यानी सिंबल क्या है? यह है पांडा। पांडा जो है इसका सिंबल रखा गया है विश्व वन्य जीव कोष का। ऑप्शन नंबर 1 इसका राइट आंसर है। और इस वीडियो का पीडीएफ आपको हमारे telegram चैनल या whatsapp group से मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए गए हैं, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हो। डेली बेसिस पर नॉलेज एम्बिशन के साथ आप जुड़ सकते हो। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जो है कई क्वेश्चंस मैं वहां पर पोस्ट करता रहता हूं, तो आप उन्हें वहां पर भी प्रैक्टिस करते, कर सकते हो। अ, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। पूछा गया कि भारत का पहला बाघ संरक्षित स्थल कौन सा है? अब भारत का पहला बाघ संरक्षित स्थल कौन सा है निम्नलिखित में से? नागार्जुन सागर, जिम कॉर्बेट, नामदफा वन्यजीव अभ्यारण्य, नंदा देवी राष्ट्रीय अभ्यारण्य। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर 2, यानी जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। जो आपका जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है वो भारत का पहला संरक्षित जल सॉरी स्थल है, जो आपका बाघ संरक्षित स्थल है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। आपको पता होना चाहिए जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है आपका, वो, ये आपका मेनली उत्तर सॉरी उत्तराखंड में पड़ता है। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो कि आपका उत्तराखंड के नैनीताल में पड़ता है। और इसी के साथ आपको याद रखना है ये भारत का पहला बाघ संरक्षित स्थल तो है, इसे साथ ही में ये भारत में सर्वप्रथम जो है राष्ट्रीय उद्यान स्थापित किया गया था, वो भी आपका जिम कॉर्बेट नेशनल ये पार्क था जो राष्ट्रीय उद्यान स्थापित किया गया था जिम कॉर्बेट नैनीताल उत्तराखंड में। तो इससे रिलेटेड ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 3, पूछा गया कि सीता माता वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? उत्तर प्रदेश में, कर्नाटक में, राजस्थान में या झारखंड में? तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी राजस्थान में। याद रखना आपको, राजस्थान में स्थित है सीता माता वन्यजीव अभ्यारण्य। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में अगर आपसे पूछा जाए तो राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में पड़ता है ये सीता माता वन्यजीव अभ्यारण्य। और इसी के साथ आप बात करें राजस्थान की तो राजस्थान में एक और आपका अभ्यारण्य पड़ता है जवाहर सारंग सागर अभ्यारण्य और साथ में फूलबाड़ी कीनल अभ्यारण्य। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जो है ये आपके राजस्थान में स्थित अभ्यारण्य है, तो इनका नाम आपको याद रखना है। सीता माता वन्यजीव अभ्यारण्य का तो आपको याद ही रखना है, राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में पड़ता है, इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फोर पूछा गया कि स्वच्छ जलीय मछली का उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? निम्नलिखित में से जो है कौन सा राज्य स्वच्छ जलीय मछली का उत्पादन करता है? कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या पश्चिम बंगाल? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल जो है वो स्वच्छ जलीय मछली के उत्पादन सॉरी स्वच्छ जलीय मछली का उत्पादन करता है। याद रखना आपको पश्चिम बंगाल। और इसी के साथ पश्चिम बंगाल से संबंधित एक और प्रश्न आपका एग्जाम में इंपॉर्टेंट देखा जाता है कई बार कि पटसन का उत्पादन सर्वाधिक कहाँ होता है? जो पटसन होता है उसका उत्पादन सर्वाधिक जो है वो आपका पश्चिम बंगाल में ही होता है। भारत की बात कर रहे हैं तो भारत के पश्चिम बंगाल में जो है सर्वाधिक पटसन का उत्पादन होता है और साथ ही में स्वच्छ जलीय मछली का उत्पादन भी पश्चिम बंगाल में होता है। ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फाइव पूछा गया कि भारत में भूतापीय ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर स्थापित किया गया है? इस क्वेश्चन को मैं भी हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो जो आपका भारत में भूतापीय ऊर्जा संयंत्र है वो आपका Himachal_pradesh में स्थापित किया गया है। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछा गया कि सबसे अधिक जनघनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? लक्षद्वीप, दिल्ली, अंडमान निकोबार या फिर आपका चंडीगढ़। तो ये सभी आपके केंद्र शासित प्रदेश हैं। इनमें से आपको बताना है कि सर्वाधिक जनघनत्व वाला जो है केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है। तो यहाँ पर आप नॉर्मली कॉमन सेंस से भी आप पता लगा सकते हो, दिल्ली आपका सबसे अधिक जो है जनघनत्व वाला जो है आपका केंद्र शासित प्रदेश है। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है, पूछा गया कि सबसे कम जनघनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? लक्षद्वीप, दिल्ली, अंडमान निकोबार या चंडीगढ़। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थ्री। यहाँ पर आपको ध्यान देना है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जो है आपका सबसे कम जनघनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश है और सबसे अधिक वाला हम पहले जान चुके हैं यहाँ पर दिल्ली है। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर एट पूछा गया कि सबसे अधिक वन क्षेत्रफल वाला राज्य कौन सा है? निम्नलिखित में से सबसे अधिक जो है वन क्षेत्रफल किस राज्य में है? गुजरात में, राजस्थान में, महाराष्ट्र में या मध्य प्रदेश में? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर, यानी आपका जो मध्य प्रदेश है वो सर्वाधिक यानी सबसे अधिक वन क्षेत्रफल वाला राज्य है। ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर नाइन पूछा गया कि चकमा व हलताम किस राज्य की जनजातियां हैं?
चकमा व हलताम, ये दो मुख्य जनजातियाँ हैं जो कि किसी पर्टिकुलर स्टेट में पाई जाती हैं, त्रिपुरा में, मणिपुर में, नागालैंड में या मिजोरम में। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन, यानी त्रिपुरा में। आपको याद रखना है जो आपकी चकमा व हलताम है, ये जनजातियाँ हैं, ये मुख्य रूप से जो है त्रिपुरा में निवास करती है। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर टेन पूछा गया है <clears throat> कि निम्न में से किस ज्वालामुखी की आकृति गोभी के फूल के समान होती है? अब किस ज्वालामुखी की आकृति गोभी के फूल के समान होती है? तो फ्यूजियामा, वल्केनियन तुल्य या फिर आपका फॉसा मैग्मा या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर टू, यानी जो आपका वल्केनियन, वल्केनियन तुल्य है, ये ज्वालामुखी का नाम है, तो आपको याद रखना है वल्केनियन तुल्य, ये इसकी आकृति कैसी है? ये गोभी के फूल के समान होती है। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है। साथ ही में बात करें फ्यूजियामा, तो फ्यूजियामा से रिलेटेड हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो फ्यूजियामा आपको पता होना चाहिए किस देश की ज्वालामुखी है, ये है आपकी जापान की। एग्जाम में इसी प्रकार से क्वेश्चन कई बार देखने को पाया गया है। फ्यूजियामा जो है आपकी किस देश की ज्वालामुखी है, किस देश का ज्वालामुखी है? तो ये आपका जापान का है। ऑप्शन आपका फ्यूजियामा याद रखना है जापान का है। और जो आपका ज्वालामुखी जिसकी आकृति गोभी के फूल के समान होती है वो है आपका वल्केनियन तुल्य। ऑप्शन टू इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन पूछा गया कि संप्राय मैदान निम्नलिखित में से किसके द्वारा होता है, यानी संप्राय मैदान का निर्माण जो है किसके द्वारा होता है? चक्रवातों के द्वारा, पवनों के द्वारा, नदियों के द्वारा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, यानी नदियों के द्वारा। नदियों के द्वारा मुख्य रूप से संप्राय मैदानों का निर्माण किया जाता है। ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर है। ज्योग्राफी के बेसिक कंसेप्ट्स अगर आप अपने क्लियर करोगे तो वहाँ पर आपको मैदानों के निर्माण पर देखने को मिलेंगे, नदियों के द्वारा, पवनों के द्वारा, विभिन्न जो आपके डिफरेंट एस्पेक्ट्स होते हैं उनके द्वारा मैदानों का निर्माण किया जाता है, निर्माण होता है उनके द्वारा। तो जो आपके इनमें से संप्राय मैदान है उनका निर्माण नदियों द्वारा होता है। ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका हरिकेन चक्रवात। हरिकेन चक्रवात की गति लगभग कितनी होती है? अस्सी किलोमीटर पर आवर, सौ किलोमीटर पर आवर, एक सौ दस किलोमीटर पर आवर या फिर आपका वन एक सौ बीस किलोमीटर पर आवर। तो हरिकेन चक्रवात याद रखना है आपको, इसकी जो गति होती है लगभग कितनी होती है? 120 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन पूछा गया कि ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? जो आपका ऋग्वेद का कौन सा मंडल है आपको बताना है कि सोम देव, यहाँ सोम देवता की बात की जा रही है, जो आपकी सोम देवता माने जाते थे वो आपको बताना है कि ऋग्वेद का कौन सा मंडल जो है वो पूर्णतः सोमदेव को समर्पित है। पांचवा, नौवां, आठवां या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन, यानी पांचवा, जो आपका ऋग्वेद का पांचवा मंडल है वो पूर्णतः सोम देवता को समर्पित है। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पूछा गया कि किस ग्रंथ में चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त मौर्य के लिए वृषल शब्द का प्रयोग किया गया है। इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट कीजिएगा। आपको बताना है कि चंद्रगुप्त मौर्य जो था, अब Himachal_pradesh की हिस्ट्री से भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Himachal_pradesh की हिस्ट्री में जब आप गुप्त पीरियड को देखोगे तो मेनली वहाँ पर आपको आ, सिर्फ आपका चंद्रगुप्त और समुद्रगुप्त के बारे में बहुत कम देखने को मिलता है, लेकिन चंद्रगुप्त के बारे में देखने को बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको मिलता है। तो गुप्त पीरियड का आपका यही एक इंपॉर्टेंट राजा है जो कि Himachal_pradesh की हिस्ट्री में आपको देखने को मिलेगा, तो उसमें भी से भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि चंद्रगुप्त मौर्य को जो है वृषल शब्द का प्रयोग किस ग्रंथ में किया गया है, बृहत संहिता, मुद्रा राक्षस, ऋग्वेद या अष्टाध्यायी। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर टू यानी मुद्रा राक्षस। जो आपकी मुद्रा राक्षस नामक ग्रंथ है इसमें जो है चंद्रगुप्त मौर्य के लिए वृषल शब्द का प्रयोग किया गया है। ऑप्शन नंबर टू इसका। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पूछा गया कि रेशम बनाने की तकनीक का आविष्कार सर्वप्रथम किस देश में हुआ था। अब रेशम बनाने की तकनीक का आविष्कार किस देश में हुआ था? भारत में, जापान में, चीन में या मंगोलिया में? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थ्री यानी चीन में। आपको याद रखना है जो रेशम है, रेशम को बनाने की तकनीक का आविष्कार जो है वो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पूछा गया कि वामा बोधिनी पत्रिका महिलाओं के लिए किसने निकाली थी। अब वामा बोधिनी पत्रिका ये आपकी Himachal_pradesh की हिस्ट्री जो आपका Himachal_pradesh नहीं सॉरी भारत की हिस्ट्री की बात करोगे तो आपको इंडियन हिस्ट्री में जो आपका पीरियड आता है किसका, जो आपका भक्ति पीरियड आता है तथा उससे बाद का थोड़ा पीरियड आता है, तो वहाँ पर आपको ये बोध वामा बोधिनी पत्रिका के बारे में पढ़ने को मिलेगा। वामा बोधिनी पत्रिका महिलाओं के लिए निकाली गई थी और ये किसके द्वारा निकाली गई थी? ये निकाली गई थी केशव चंद्र सेन के द्वारा। ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर है। केशव चंद्र सेन के द्वारा वामा बोधिनी पत्रिका महिलाओं के लिए निकाली गई थी। ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पूछा गया कि भारत के संविधान राष्ट्रपति की भारत के संविधान में राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां किस देश से ली गई हैं? जर्मनी से, ऑस्ट्रेलिया से, जापान से या यूएसए से? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए यानी जर्मनी से। भारत के संविधान की राष्ट्रीय भारत के संविधान में राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां जो हैं वो जर्मनी के संविधान से ली गई हैं। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर एटीन पूछा गया कि भारत के कानून भारत में सॉरी संविधान में कानून द्वारा स्थापित शब्दावली किस देश के संविधान से ली गई है?
कानून द्वारा स्थापित ये शब्दावली है, ये शब्दावली आपको मेनली पूछी जा रही है आपके क्वेश्चन में कि ये जो आपकी मेनली शब्दावली है कानून द्वारा स्थापित, ये शब्दावली किस देश के संविधान से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया, जापान, इंग्लैंड या दक्षिण अफ्रीका? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर टू यानी जापान। जापान का संविधान, जब जापान का जो वीमर संविधान है, याद रखना आपको, जापान का संविधान जो आपका वीमर संविधान है उससे ली गई है कानून द्वारा स्थापित ये शब्दावली भारतीय संविधान में, आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पूछा गया कि भाषीय आधार पर भारत का प्रथम राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु? तो भाषीय आधार पर जो आपका भारत का पहला राज्य कौन सा है वो है आंध्र प्रदेश। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, याद रखना आपको। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और पूछा गया कि ग्रीन बुक किस देश की सरकारी रिपोर्ट है। पिछली वीडियो में हमने एक और आपकी सरकारी रिपोर्ट डिस्कस की थी, उसके बारे में आपको पता होना चाहिए, तो इसके बारे में आपको बाद में पूछूंगा। आ, पहले आप इस क्वेश्चन को जान लीजिए कि ग्रीन बुक किस देश की सरकारी रिपोर्ट है, भारत, बेल्जियम, जापान या इटली। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर यानी इटली। जो आपकी ग्रीन बुक नामक ये सरकारी रिपोर्ट है ये इटली देश की है, इसका ऑप्शन फोर राइट आंसर है। अब बात करते हैं जो हमने पिछली वीडियो में डिस्कस की थी एक और सरकारी रिपोर्ट, तो उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, आपको याद रखना है। तो पिछली वीडियो में हमने डिस्कस की थी ऑरेंज बुक, तो ऑरेंज बुक जो है वो आपको याद रखनी है, नीदरलैंड्स की सरकार सरकार की रिपोर्ट है ऑरेंज बुक नीदरलैंड की। और साथ ही में इस वीडियो में हमने ये डिस्कस की है ग्रीन बुक, तो ग्रीन बुक आपको पता होना चाहिए ये इटली की सरकारी रिपोर्ट है, तो ये सभी आपको याद रखनी है। तो आज की वीडियो में इतने ही क्वेश्चंस थे, आई होप आपके लिए बेनिफिशियल होंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, अपने फ्रेंड्स का शेयर जरूर करना है और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें ताकि आने वाले सभी रेगुलर अपडेट्स आप तक रेगुलरली पहुंचते रहें। और इसी के साथ आप नॉलेज द ambition के वेरियस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जुड़ सकते हो, लिंक आपके सभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, best of luck for your bright future.